2023 में बहुत सारी बड़ी बड़ी मूवीज़ जिन्होंने ढेर सारे पर्सनल रिकॉर्ड्स बनाए, किसी ने पैसे कमाए तो किसी ने इज़्ज़त बना ली। लेकिन आज थिएटर में फाइनली मिल गई मुझे वो फ़िल्म जो हमेशा हमेशा के लिए इंडियन सिनेमा को चेंज करने वाली है। लियो ब्लडी स्वीट जैसा नाम ठीक वैसा काम mass cinema to the power of infinity one line review इससे बेहतर इस्तेमाल थिएटर की बड़ी स्क्रीन का कोई दूसरा नहीं हो सकता। सिर्फ़ एक शब्द है डिक्शनरी में गूज बम्स 99% मूवीज़ चलती हैं, उसमें काम करने वाले एक्टर्स की फॉलोइंग पे, लेकिन बची हुई एक परसेंट वो होती हैं असली कंटेंट जब एक्टर से पहले डायरेक्टर की बात की जाए। लोकेश कनकराज नहीं द मास्टरमाइंड लोकेश कनकराज, इस बंदे ने मूवी बनाई इंडिया में, लेकिन अर्थक्वेक हॉलीवुड में आया है। एलसीयू तीन लेटर्स का छोटा सा शब्द, ये पॉपुलर डीसी मार्वल यूनिवर्स को टक्कर देने वाला है और जिसको जरा सा भी शक है, बॉस थिएटर जाके लियो देखो। हमने एक्सपेक्ट किया था एक पॉपुलर मास सिनेमा जिसमें एक्शन एक्शन और एक्शन भरा पड़ा होगा, बट सरप्राइजिंगली लियो एक सस्पेंस थ्रिलर ज़्यादा है। जंगल में बहुत सारे लोग शिकार करने जाते हैं अजीबो गरीब जानवरों का, लेकिन कभी सोचा अगर पलट कर ये जानवर उस शिकारी से बदला लेने आ जाए तो हंट द हंटर, ये कुछ नया होगा ना। अपना शिकारी है फुल मज़े में विद छोटी सी फैमिली, लेकिन पीछे इसके पड़े हैं बहुत सारे दूसरे जंगली जानवर। मिशन एकदम क्लियर, लियो का चैप्टर फिनिश। बट एक छोटा सा ट्विस्ट है इस कहानी में, शिकारी बोलता है कि वो शिकारी है ही नहीं। जी हाँ, लियो जैसी शक्ल वाला बंदा एक्चुअली में लियो है ही नहीं। ऐसे में रियलिटी पता करनी हो तो क्या करना चाहिए? बोलो बोलो, फैमिली टेस्ट एकदम बेस्ट। शिकारी की फैमिली को बुलाओ पहचान के लिए और देखो वो खुद चल के आए हैं इस खेल को खत्म करने। बहुत सिंपल शब्दों में बता देती हूँ, लियो जैसा एक्सपीरियंस आपको किसी भी दूसरी इंडियन फ़िल्म में आज तक नहीं मिला होगा। सिंपल एंड ऑनेस्ट रिएक्शन। ऐसा लगता है लोकेश कनकराज ने वायलेंस को लव लेटर लिखा है लियो की ज़ुबान में, बिना फ़िल्टर के खून खराबा, एकदम प्योर लेकिन बवाल खतरनाक। कमज़ोर दिल वालों के लिए हर एक सीन नहीं है, क्लियर वार्निंग, चोट फ़िल्म में लगती है लेकिन दर्द आपको भी होगा बड़ी अजीबो गरीब जगहों पे। ऐसे डिफरेंट यूनिक फाइट सीन्स डाले हैं जो नॉर्मल दिमाग से आप इमेजिन भी नहीं कर सकते। खून खराबे को नेक्स्ट लेवल पे लेके गई है लियो। सबसे बड़ा क्रेडिट जो पूरे एलसीयू को देना पड़ेगा वो ये कि जितना फोकस अपने हीरो कैरेक्टर पे होता है उतना ही ध्यान इसमें नेगेटिव कैरेक्टर्स पे भी डाला जाता है। छोटे छोटे लेकिन पावरफुल रोल्स जिनको देखकर आप सच में डर जाओगे। एक्टर्स वो हैं जिनसे जान पहचान है नहीं हमारी, इसीलिए हर एक सीन काफी अनप्रिडिक्टेबल हो जाता है। और सबसे बेस्ट पार्ट ये कि फ़िल्म में हीरो कौन विलन कौन, ये नंबर वन सवाल है जिसका जवाब किसी के पास नहीं होगा। फ्रैंकली बोलूं एक बात, लियो के पास कोई ऐसी कहानी नहीं है जो आज से पहले आपने देखी सुनी नहीं होगी। बहुत बार ऐसी स्टोरीज बन चुकी हैं ऑलरेडी, लेकिन प्रेजेंटेशन, लोकेश कनगराज की स्टोरी टेलिंग वो है लियो का असली पावर। किस सीन को कहाँ पे घुसाना है जिससे पब्लिक सीट पे उछल पड़े। हमने केजीएफ देखी है, हमने जवान देखी है, हमने पठान भी देखी है, तीनों में एक्शन की कोई कमी नहीं है, टॉप लेवल मास सिनेमा है अंदर। लेकिन लियो स्पेशल है क्योंकि इसमें एक्शन है एकदम रॉ स्टाइल में, हाथ पैरों से जंग लड़ी जाएगी तब तक जब तक खून की एक बूंद बाकी न रह जाए। डिक्शनरी में वॉयलेंस शब्द को अगर शक्ल देनी हो तो लियो जाकर देखो थिएटर में एक बार हर दस सेकंड में कम से कम दस लोग ढिशके आओ। अंदर एक हाइना भी है, वैसे जो जंगल के राजा शेर का सबसे खतरनाक दुश्मन माना जाता है। सोचो बाकी मूवीज में एक्टर्स की जरूरत होती है हाइप के लिए, लोकेश भैया एक जानवर की हेल्प से फिल्म का लेवल प्लस टेन लेकर जा रहे हैं। इसको बोलते हैं पावर ऑफ डायरेक्शन। हाइना वाले सीन्स टोटली फायर हैं बॉस। लेकिन 50 परसेंट क्रेडिट अगर लोकी का है तो बाकी 50 दो लोगों में डिवाइडेड है, एकदम बराबरी से, कोई भेदभाव नहीं। थालापति Vijay एकदम god level performance, top level solid action. यकीन नहीं होगा आपको आंखों पे ये मैंने क्या देखा। ब्लड बाथ, खून से नहाना, इस शब्द को डिफाइन कर दिया इन्होंने फिल्म के अंदर। स्क्रीन प्रेजेंस ऐसा जो लाइफ टाइम दिमाग को याद रहेगा। जो काम सूर्या ने किया था विक्रम के अंदर सिर्फ पांच मिनट में, जिसके लिए पब्लिक बिल्कुल रेडी नहीं थी, वो पूरे ढाई घंटे एग्जीक्यूट किया है थालापति Vijay ने लियो के अंदर। इनके इस मासी प्लस क्लासी वर्जन के लिए इंडियन सिनेमा नॉट रेडी है सर। अब मिलो तीसरे जीनियस से, अनिरुद्ध। बॉस, ये बंदा सच में इंडियन सिनेमा को इंटरनेशनल लेके जाएगा। ऐसा म्यूजिक जो किसी भी सीन को दस से सीधा हजार बना देता है। लिटरली थिएटर के अंदर बैठे लोगों के कान से आग बाहर निकल रही थी। वॉयलेंस सीन जिसमें इंसान की शक्ल बिगड़ रही है, सब कुछ तोड़ा फोड़ा जा रहा है, उसको एक सेलिब्रेशन बना दिया अनिरुद्ध ने। हेड्स ऑफ है सर जी। देखो यार, मुझसे पूछोगे तो लियो सिर्फ एक फिल्म नहीं है, फीलिंग है। एग्जैक्टली बोलूं तो लियो एक वाइब जैसी है जिसको देखा सुना नहीं जाता, फील किया जाता है। और हाँ, स्पेशल थैंक यू बोलना पड़ेगा बहुत सारे कैमियोज के लिए, इन्होंने फिल्म को सच में एडवेंचर जैसा बना दिया। संजय दत्त का पावर पैक्ड अवतार एक बार फिर से इन इविल शेड, तो हेरल्ड दास वाला कैरेक्टर आपके दिमाग में बैठ जाएगा काफी टाइम के लिए। बाकी कुछ और भी सरप्राइजेस हैं जिनके बारे में आपको कुछ नहीं बताऊंगी मैं, सिर्फ ठेंगा मिलेगा, टिकट बुक करो, खुद जाके देखो। मेरी तरफ से लियो को पांच में से पूरे चार स्टार्स मिलेंगे। पहला तो जबरदस्त एक्शन, नो कॉम्प्रोमाइज। दूसरा वॉयलेंस को इंडियन सिनेमा के अंदर इससे ज्यादा बिना फिल्टर के आज तक नहीं देखा मैंने। तीसरा लोकी द जीनियस का अलग ही लेवल पे चलने वाला लोमड़ी जैसा तेज दिमाग डायरेक्शन, हाइना वाला सीन और एक क्लाइमेक्स वाला फास्ट सीक्वेंस, मजा आ गया। चौथा परफॉर्मेंसेस, Vijay सर का presence is totally killing it, transformation scenes बड़े कमाल के हैं, बाकी कैमियोज के लिए बड़ा थम्स अप। नेगेटिव में बस एक शिकायत, लियो कौन है ये हमें पता चल गया, वेरी गुड, लेकिन लियो लियो बना कैसे और क्यों, इसका जवाब कब मिलेगा लोकी सर। एक लास्ट एडवाइस, लियो को हिंदी डबिंग में देखोगे तो शायद उतना मजा नहीं आएगा because Thalapathy Vijay की डबिंग में उतना दम नहीं है। शाम को देखूंगी मैं तमिल वाला वर्जन, वो शायद ज्यादा ऑथेंटिक लगेगा, उसमें डायलॉग्स के अंदर फीलिंग्स बेस्ट होती हैं। अब हिंदी तमिल चॉइस आप कर लो, बस फिल्म को मिस मत करना एट एनी कॉस्ट, ओके। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पर भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.